हाय गाइस, सबका स्वागत है The Nutri Gurl channel पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और ये है हमारी सबसे पॉपुलर लिस्ट टॉप फाइव फोन जिनको आप ले सकते हैं पंद्रह से बीस हजार रुपए के बजट में इस महीने। इस लिस्ट के अलावा इस महीने की जो बाकी की लिस्टें हैं उनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, उनको भी आप देख सकते हैं। अब आज की इस लिस्ट को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बहुत जरूरी क्वेश्चन का आंसर दे देती हूँ। यहाँ पे क्या होता है कि मैं आपको जो लिस्ट में फोन बताती हूँ वो मैं आपको उनके पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट्स भी बताती हूँ कि आपके लिए कौन सा फोन कैसा रहेगा, किन लोगों के लिए कौन सा फोन है, सब कुछ बताती हूँ। लेकिन साथ में मैं आपको ये भी बताती हूँ कि कौन से बजट में अगर वो फोन आपको मिलता है तो वो आपके लिए बढ़िया है, अगर उससे के ऊपर के बजट में मिलता है तो आप उस फोन को छोड़ सकते हो। कई सारे फोन्स पे आपका ये डाउट चल रहा था इसलिए क्लियर कर रही हूँ। अब एक्चुअल में हो क्या रहा है, कंपनी आजकल क्या कर रही है कि फोन निकलता तो ऊपर के बजट में है लेकिन उसके ऊपर ऑफर आती रहती है। अब ऑफर आपकी आएगी एक हफ्ता, उसके अगले हफ्ते चली जाएगी, फिर उसके अगले हफ्ते आ जाएगी। तो ये आपको थोड़ा सा स्मार्टली वर्क करना है, थोड़ा सा इंटेलिजेंटली वर्क करना है कि जब ऑफर आए आपने तभी उस फोन को खरीदना है, क्योंकि तब वो फोन आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रहेगा। जब उससे ऊपर के बजट में चला जाता है तो कंपटीशन के हिसाब से जब वो अच्छा नहीं है तो मैं वो उसको उस लिस्ट में नहीं लेती हूँ। क्लियरली आपको रिव्यू में भी बता देती हूँ ये सारी चीज़ें। तो थोड़ा सा स्मार्टली वर्क करो। अगर आपको बहुत ज़्यादा जल्दी है फ़ोन लेने की तो, तो मैं कुछ नहीं कह सकती, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं है तो थोड़ा सा वेट करके लो, एक हफ्ते में ही सेल वापस आ जाती है। और कई लोगों को क्वेश्चन आता है कि हमारे पास कार्ड नहीं है। अब एक्चुअल में क्या होता है, नाइन्टी परसेंट लोगों के पास कार्ड होते हैं, जिनके पास कार्ड नहीं है वो उनको मैं कहना चाहूंगी कि आपका देखो अगर ज़्यादा फायदा होता है तो बेटर रहेगा कि आप कहीं से कार्ड अरेंज कर लो, कोई रिलेशंस में जाके ढूंढ लो या फिर आप किसी फ्रेंड से मांग लो, कार्ड से आपको फायदा हो जाएगा। अब एक्चुअल में हो क्या रहा है कि जब एक बार ही ऑफर आई तो एक कार्ड यूज हो रहा था एक बैंक का, अगली बार जो ऑफर आती है तो दूसरे बैंक का कार्ड यूज हो रहा होता है। थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा कि जब आपके वाले कार्ड की ऑफर आई है तब आप खरीद लो। अगर आप थोड़ा सा जल्दी खरीद लोगे, सेल का वेट नहीं करोगे तो उसमें आप ही का नुकसान है। मैं यहाँ पे आपको सारे तरीके बता रही हूँ जिससे आपका पूरा फायदा हो सके और कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट रहेगा ये भी मैं आपको बताती हूँ इसी लिस्ट में। तो फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट करें। सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर फिफ्थ पोजीशन पे। नंबर फिफ्थ पोजीशन पर आता है हमारे पास पोको की तरफ से काफी स्टाइलिश डिवाइस, मतलब मुझे देखने में ये डिवाइस काफी अच्छा लगा, जो कि, कि है हमारा पोको का एक्स फोर प्रो। इस डिवाइस के अंदर आपको फाइव जी सपोर्ट भी मिल जाता है मल्टीपल बैंड्स में। उसके साथ डिवाइस के अंदर सबसे पहले जो लुक है ना मुझे अच्छी लगी। यहाँ पे क्या है कि ब्लैक कलर की जो बोल्ट यहाँ पे आपको कैमरा मॉड्यूल दिया हुआ है, उसके साथ ये जो गोल्डन इफेक्ट दिया हुआ है ये काफी प्यारा लगता है। इसके अंदर हमारे पास यहाँ पे लाइन लाइन वाला टेक्सचर भी है। डिवाइस के अंदर ग्लास बॉडी आपको मिल जाती है, हाथ में होल्ड करने में प्रीमियम लगेगा, स्टाइलिश लग रहा है दूर से देखने में भी। और उसके साथ आपको यहाँ पे बॉक्सी डिजाइन मिलता है जो नया ट्रेंडी चल रहा है। मतलब लुक वाइज तो डिवाइस हमारा ये कमाल का हो ही गया, चाहे अपने इसको हाथ में होल्ड करा हुआ मतलब प्रीमियम भी लगेगा, सॉलिड भी फील देगा और उसके साथ देखने में भी कमाल का लग रहा है। इसके साथ डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे जो प्रोसेसर मिलता है, हालांकि बजट के हिसाब से हमारा प्रोसेसर थोड़ा छोटा है, यहाँ पे आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 मिल जाता है। उसके साथ हमारे पास 6.67 इंच का है super AMOLED display 120 hertz refresh rate के साथ और 5000 एमएएच की बैटरी है 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। प्रोसेसर जो है वो हमारा ज्यादा पावरफुल नहीं है, मतलब इस बजट में आपको और भी अच्छे अच्छे प्रोसेसर मिल जाते हैं।
लेकिन नॉर्मल वर्किंग आपकी यहाँ पे सारी हो जाएगी। लेकिन आपका जो डिस्प्ले है वो हमारा काफी अच्छा है, मतलब एक तो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है तो स्मूथ लगेगा डिस्प्ले। उसके अलावा कंटेंट एंजॉय करने के लिए आपको जो एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है उसके अंदर बढ़िया ब्राइटनेस और कलर्स मिल जाते हैं, जिसमें आप मतलब सनलाइट विजिबिलिटी भी अच्छी है, व्यूइंग एंगल्स भी अच्छे हैं और पांच हजार एमएएच की बड़ी बैटरी है, मतलब पूरा दिन अगर आप वीडियोस भी देखते हो तो आपको डिवाइस के अंदर काफी अच्छा बैटरी बैकअप यहाँ पे मिल जाता है। उसके साथ चार्जिंग में हमारे डिवाइस की फास्ट है, जिससे कि आपका एंटरटेनमेंट जो है वो रुकेगा ही नहीं। इसके साथ डिवाइस की अगर मैं बात करूं कैमरास के बारे में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 का अल्ट्रा वाइड और 2 का हमारा है यूजलेस कैमरा मैक्रो, उसके साथ है 16 का सेल्फी कैमरा। इस डिवाइस के अंदर आप देख सकते हैं कि आपको पिक्स जो है वो काफी ठीक मिल जाती है, मतलब कलर्स हमारे थोड़े से पंची आ रहे हैं, अपीलिंग पिक्स लग रही हैं, डायनामिक रेंज में बजट के हिसाब से हमारी ठीक निकल के आती है यहाँ पे। लेकिन आपको मतलब इस डिवाइस के अंदर फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग करने की ऑप्शन नहीं मिलती, लेकिन उसके अलावा देखा जाए तो कैमरा हमारा यहाँ पे काफी ठीक परफॉर्म कर रहा है। डिवाइस की प्राइस की मैं बात करूँ तो ये आपको सत्रह हजार रुपए के प्राइस में मिल सकता है। अब इसके बाद नंबर फोर्थ पोजीशन पर आता है हमारे पास इस रेंज का सबसे स्लिमेस्ट, सबसे लाइट वेट डिवाइस, जो कि काफी स्टाइलिश लगता है हमारा फोन, और वो है हमारा Xiaomi की तरफ से Mi 11 Lite NE। और इस डिवाइस के अंदर भी आपको 5G support मिल जाता है मल्टीपल बैंड्स में। साथ ही इस डिवाइस के अंदर मतलब इतना लाइट वेट है, इतना ये स्लिम है, एक हाथ से आप इसको इजीली होल्ड कर सकते हो और ग्लास बॉडी मिलती है आपको, जिसमें एक्चुअल में आपको प्रीमियम फील भी यहाँ पे बढ़िया वाली मिल जाती है। कई लोगों को लाइट वेट डिवाइस चाहिए होता है, उनके लिए ऑप्शन हमारे पास यही आ रही है। इस डिवाइस के बैक साइड में आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे बहुत ही प्यारी सी डायमंड कट आपको यहाँ पे डिजाइन देखने को मिलता है, जिसमें कि डिवाइस के अंदर एक व्हाइट कलर में काफी डिफरेंट लुक देखने को मिल रही है। हाथ में होल्ड करो वो स्टाइलिश लगेगा, आपको प्रीमियम लगेगा। और उसके साथ डिवाइस के यहाँ पे अगर मैं बात करूं परफॉर्मेंस के बारे में तो आपको Qualcomm Snapdragon 778G का प्रोसेसर मिल जाता है, जिसमें आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पे मिल रही है। मतलब आपको गेमिंग भी करनी हो तो वो भी आप अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। 10 बिट एमोलेड डिस्प्ले आपको मिलता है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ, जिसमें आपको फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन मिलती है। अब यहाँ पे क्या डिस्प्ले हमारा वैसे क्वालिटी वाइज तो अच्छा है, मतलब व्यूइंग एंगल्स की बात करूं मैं, पंचीनेस की बात करूं मूवीज वीडियोस देखने में, तो वो आपको सब बढ़िया वाला यहाँ पे मिल जाता है। लेकिन 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो आपको उतना स्मूथ नहीं लगेगा डिस्प्ले, यहाँ 120 मिलना चाहिए था। लेकिन उसके अलावा जैसे कि ये हमारा लाइट वेट डिवाइस है, आपका एक कॉम्प्रोमाइज तो और आ जाता है डिवाइस के अंदर कि आपको यहाँ पे बैटरी कम मिलती है। 4250 mAh की हमें बैटरी मिल जाती है। पर टेंशन मत लो, जिन लोगों को बड़ी बैटरी वाला फोन चाहिए, अच्छी परफॉर्मेंस वाला, उनको आगे बताती हूँ कौन सा फोन आपके लिए बढ़िया रहेगा। अब इस डिवाइस के आगे अगर मैं बात करूं कैमरास के बारे में तो यहाँ पे आपको मिल जाता है 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 का अल्ट्रा वाइड और 5 का हमारा टेली एंड मैक्रो का कॉम्बिनेशन, जिसके अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको पिक्स जो है वो काफी अच्छी मिल जाती है, मतलब पंची कलर्स मिलते हैं, अच्छी डायनामिक रेंज मिलती है और आपको मतलब अल्ट्रा वाइड भी काफी ठीक मिल जाता है। यहाँ पे सेल्फी कैमरा के अंदर आपको 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, उसके अंदर भी आपको क्रिस्प शॉट देखने को मिल जाता है। बुके मोड के अंदर एचरेशन हमारा अच्छा निकल के आ रहा है, तो ओवरऑल कैमरा वाइज भी डिवाइस आपको काफी ठीक लगेगा। यहाँ पे प्रोसेसर अच्छा है तो इमेज प्रोसेसिंग भी आपको यहाँ पे काफी ठीक मिल जाती है। और इस डिवाइस की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो उन्नीस हजार रुपए की प्राइस में ये आपको मिल जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा नंबर थर्ड पोजीशन पे आईकू की तरफ से आईकू का Z6 Pro।
सबसे पहले तो मैं कहना चाहूंगी, मतलब मेरी मेरे को एक्चुअल में बहुत ही पथेटिक लगी ये चीज़ कि वीवो ने यहाँ पे मतलब क्या किया है। ये फ़ोन है हमारा आईकू के तीन फ़ोन हैं जो हमारे सेम डिज़ाइन सेम लुक के साथ आपको मिलते हैं, और वीवो के भी इसी बजट के अंदर आपको तीन फ़ोन और मिल जाते हैं जिनके के अंदर आपको सेम डिज़ाइन सेम लुक मिलती है। और अभी मतलब दुख खत्म नहीं हो रहा, अभी वन प्लस का भी एक फ़ोन आने वाला है जो कि क्या आपको इसी बजट के आसपास मिलेगा और उसके अंदर भी आपको सेम डिज़ाइन सेम लुक मिलेगी। मतलब यार एक्चुअली मैं आपको बताऊं ना, जो हमारे ओप्पो होता था, वीवो होता था, ये अपने ना डिज़ाइन पे वर्क करते थे तो अच्छा लगता था बंदे को फ़ोन खरीदने में। अब यहाँ पे क्या है, आप बारह तेरह हज़ार रुपये का फ़ोन खरीदो या बीस हज़ार रुपये का फ़ोन खरीदो, यहाँ पे आपको सेम लुक मिल रही है, सेम डिज़ाइन मिल रहा है, मतलब पता ही नहीं चल सकता, थोड़ा भी डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे यार बहुत गलत लगा मुझे वीवो का ये जो काम किया है। मेरे हिसाब से बंदे को फील तो हो कि यार ये तेरह वाला पकड़ के बैठा है बंदा या बीस हजार रुपए का फोन पकड़ के बैठा है, कुछ तो चेंज दिखना चाहिए था ना। बट यहाँ पे सारे फोन बिल्कुल आइडेंटिकल से बना दिए गए हैं, बिल्कुल सेम लग रहे हैं। ये चीज अच्छी नहीं लग रही। डिजाइन अच्छा है तो उसका मतलब ये थोड़ी कि छह सात फोन उसी डिजाइन के सारे आ जाएंगे मार्केट में, वो चीज अच्छी नहीं है, उस पर वर्क करना चाहिए था। वैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको प्लास्टिक बॉडी मिल जाती है और डिवाइस जो है यहाँ पे आपको बड़े बड़े दो कैमरा जैसे यहाँ पे लुक मिलती है, लेकिन एक्चुअल में ट्रिपल कैमरा सेटअप है बैक में और यहाँ पे हमारे पास ब्लू कलर में आता है। कर्व्ड कॉर्नर्स हैं जिससे कि आप एक हाथ से इसको इजीली होल्ड करके भी यूज कर सकते हैं। बात कर लेते हैं डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में। यहाँ पे डिवाइस के अंदर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G का प्रोसेसर मिलता है। मतलब एक्चुअल में performance wise, overall performance wise बात करूं तो ये डिवाइस हमारा बेस्ट है इस बजट के अंदर। कोई भी काम करना हो आप सारे काम यहाँ पे आराम से इजीली कर सकते हैं। इसके साथ डिवाइस के अंदर 6.44 इंच का हमारा डिस्प्ले है, एमोलेड डिस्प्ले है फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ, जिसमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। रिफ्रेश रेट हमारा कम है, मेरे हिसाब से 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होना चाहिए था। लेकिन वैसे देख सकते हैं आपके डिवाइस का हमारा जो डिस्प्ले है वो काफी ब्राइट है, बढ़िया कलर्स मिलते हैं, सनलाइट परफॉर्मेंस भी अच्छी निकल के आती है, मूवीज वीडियोस को कंटेंट को आप अच्छे से एंजॉय करेंगे। साथ ही 4700 mAh की हमें बैटरी मिलती है, 66 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है। तो डिवाइस का ये है कि आपका मतलब नॉर्मल यूजेज में एक दिन निकाल देता है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी थोड़ी स्टैंडर्ड लगती है मुझे कि उतनी तो होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे भी ठीक है। इसके अलावा कैमरास की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 का अल्ट्रा वाइड, 2 का मैक्रो और 16 का है हमारा सेल्फी कैमरा। सेल्फी कैमरा के अंदर एज डिटेक्शन उतना क्रिस्प निकल के नहीं आता है, कहीं कहीं जगह पे मिस कर देता है ये। और उसके अलावा मतलब बैक कैमरा भी मैं बोलूँ तो एवरेज ही लगा मुझे, उतना बढ़िया नहीं मैं इसको कहूंगी। अभी आपको बताती हूँ कि बेस्ट एक्चुअल में बैक कैमरा अगर आपको चाहिए तो कौन से फोन के लिए आपको जाना चाहिए इस बजट के अंदर। यहाँ पे आपको एवरेज लगेगा बैक कैमरा भी, फ्रंट कैमरा भी। सो ये था हमारा डिवाइस जो कि वैसे तो चौबीस हजार रुपए का है, लेकिन ऑफर्स में ये डिवाइस आपको बीस हजार रुपए के प्राइस में मिल जाता है। मेरे हिसाब से अगर आपने इसको खरीदना हो तो बीस हजार रुपए के प्राइस में ही खरीदना, उसमें तो ठीक है। चौबीस के हिसाब से मैं बताऊं तो हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे और भी फोन आ जाते हैं जो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेंगे। वो मैंने पच्चीस हजार की भी लिस्ट बनाई थी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां पे जाके आप देख सकते हो। सो आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं नंबर सेकंड पोजीशन पे। नंबर सेकंड पोजीशन पर आता है हमारे पास इस रेंज का हमारा सबसे बढ़िया बेस्ट रेयर कैमरा डिवाइस, मतलब रेयर कैमरा बोल रही हूँ, सेल्फी कैमरा नहीं बोल रही हूँ, ध्यान से सुनना। और बेस्ट कैमरा है, मतलब अगर आपको फोटोग्राफ क्लिक करना अच्छा लगता है तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। और डिवाइस है हमारा रियलमी की तरफ से रियलमी 9 प्रो प्लस। इस डिवाइस का मैंने रिव्यू कर दिया था डिटेल में, अगर आपने वो नहीं देखा है वीडियो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, वहां पे आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले कैमरा की ही हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जिसमें आपको I M X seven six six का सेंसर मिलता है, जो कि आपके काफी अच्छी यहाँ पे पिक्स लेता है। इसके साथ 8 का अल्ट्रा वाइड है, 2 का मैक्रो है और 16 का सेल्फी कैमरा है। सेल्फी कैमरा ओके ओके है, लेकिन बैक कैमरा की जो क्वालिटी है, इमेज प्रोसेसिंग है, वो आपको काफी अच्छी मिल जाती है, बढ़िया आपकी पिक्स आएंगी। वैसे OIS के ऊपर थोड़ा यहाँ पे जो क्वेश्चन चल रहा था, कंट्रोवर्सी हो रही थी, वो मैं क्लियर कर दूं। आपका OIS तो है डिवाइस के अंदर, लेकिन वो आपका फोटोग्राफी में काम करता है, वीडियोग्राफी में नहीं करता है। तो वीडियो के अंदर आपको मतलब 4K video recording इतनी स्टेबल नहीं लगेगी। और इसके अलावा अगर आगे मैं बात करूं यहाँ पे डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में, तो आपको मिल जाता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 920 प्रोसेसर, जिसमें आपको कोई हीटिंग, कोई थ्रॉटलिंग देखने को नहीं मिलती है और बैटरी एफिशिएंसी भी हमारी मतलब अच्छी निकल के आती है, ऐसा नहीं ज्यादा नहीं है। तो आपको डिवाइस के अंदर बैटरी बैकअप भी अच्छा मिल जाता है। वैसे सारे काम इस डिवाइस के अंदर आराम से कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास साढ़े चार हजार एम एच की बैटरी है, 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग है। नॉर्मल यूजेज में तो ये डिवाइस आपका एक दिन आराम से निकाल ही देता है। चार्जिंग भी फास्ट है, तो फटाफट से चार्ज करके एंटरटेनमेंट को आप इंजॉय कर सकते हैं। वैसे डिवाइस के डिस्प्ले में यहाँ पे हमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, 120 होना चाहिए था। इसके अलावा वैसे डिस्प्ले हमारा यहाँ पे 6.4 इंच का super AMOLED display full HD plus resolution के साथ। डिस्प्ले क्वालिटी वाइज आपको अच्छा लगेगा, कंटेंट देखने में आपको यहाँ पे मजा आएगा, पंची कलर्स मिल जाते हैं, क्वालिटी वाइज भी अच्छा लगता है। इसके अलावा डिवाइस के अंदर यहाँ पे है हमारे पास 5G support multiple bands में, साथ ही डिवाइस के अंदर ग्लास बॉडी मिल जाती है जिसमें हाथ में होल्ड करने में प्रीमियम फील आएगी। बैक साइड बिल्कुल कर्व्ड है, तो एक हाथ से मतलब ग्रिप में होल्ड कर सकते हो आप इस फोन को। और उसके साथ बैक साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास ग्रेडियंट डिजाइन के साथ यहाँ पे ग्लिटर इफेक्ट आ रहा है, जिसमें एक्चुअल में स्टाइलिश भी लगता है डिवाइस। साथ ही गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है आपको फ्रंट साइड में, उसके ऊपर आपको यहाँ पे स्क्रीन गार्ड भी लगा हुआ मिलता है, साथ ही बैक केस भी मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिवाइस आपको यहाँ पे काफी बढ़िया लगेगा। और इस डिवाइस की अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो पच्चीस हजार रुपए की प्राइस में ये डिवाइस आपको मिल जाता है, जिसमें आपने इसको नहीं खरीदना है। मेरे हिसाब से आपको ये फोन को अगर खरीदना चाहते हो तो आप इसको बीस हजार रुपए के प्राइस में जब आपको ये मिलता है ऑफर्स में, तभी आप इसको खरीदो। यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा रही हूँ कि आप अगर जब आप चेक करोगे ना जाके लिंक पे, तो वहां पे आपको ये बीस हजार का ही दिखाएगा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हो तो ऑफर लगाने के बाद ये आपको बीस हजार रुपए के प्राइस में मिल जाता है, जिसमें ये एक्चुअल में वैल्यू फॉर मनी है। मैंने एक्चुअल में क्या हुआ, अभी पच्चीस हजार की जो लिस्ट डाली थी, कई लोगों को क्वेश्चन आया था कि आपने ये फोन को मिस कर दिया। मिस नहीं किया, मैं सारे फोन्स को टेस्ट करती हूँ, लेकिन ये फोन उस लिस्ट में नहीं होना चाहिए था, क्योंकि उस लिस्ट में आपको और काफी अच्छे फोन भी मिल जाते हैं। और इसका प्राइस जब हमें बीस हजार रुपए में मिल रहा है, उसमें आपके लिए ये ज्यादा वैल्यू फॉर मनी बन जाता है। तो आपके फायदे के लिए ही मैं यहाँ पे बात करती हूँ, सारे वीडियो को ध्यान से सुना करें ताकि आपका पूरा पूरा फायदा हो, कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। तो ये था हमारा नंबर सेकंड पोजीशन पे। अब बात कर लेते हैं नंबर फर्स्ट पोजीशन के बारे में। नंबर फर्स्ट पोजीशन पर आता है हमारे पास इस बजट का ओवरऑल एक बैलेंस डिवाइस जो कि एक्चुअल में मुझे भी काफी अच्छा लगता है। मतलब परफॉर्मेंस वाइज बात करूं या डिस्प्ले वाइज बात करूं, मेरा भी यहाँ पे इस बजट के हिसाब से एक फेवरेट डिवाइस बन जाता है ये, जो कि, कि है हमारा Xiaomi का 11i। अब पहले ही क्लियर कर रही हूँ, ये 11i है, हाइपर चार्ज नहीं है। और अगर आप कंफ्यूज हो कि 11i के लिए जाएं या हाइपर चार्ज के लिए जाएं, तो बिल्कुल 11i आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। इसमें चाहे आपको चार्जिंग उतनी फास्ट नहीं मिलती, लेकिन यहाँ पे भी फास्ट मिलती है, लेकिन बैटरी बैकअप उसके हिसाब से तो ये डिवाइस मेरे लिए को काफ़ी पसंद आता है। मतलब एक्चुअल में मेरे फेवरेट अगर पॉइंट की बात करूँ ना, तो मेरे को लगता है सबसे ज़रूरी पॉइंट बैटरी ही होती है। और यहाँ पे डिवाइस के अंदर आपको five one six zero M A H की बड़ी बैटरी मिल जाती है, जिसमें आप डिवाइस के अंदर कोई भी काम करो, आपको यहाँ पे कितना भी यूज कर लो, आपका डिवाइस पूरा दिन आराम से निकाल ही देता है। थोड़ी तो बैटरी बची जाती है अगर आप नॉर्मल यूज करते हो। और 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग है, जिसमें डिवाइस आपका काफी जल्दी चार्ज हो जाता है। इसके अलावा डिवाइस की परफॉर्मेंस की बात करूँ तो सेम मीडियाटेक का डायमेंसिटी 920 प्रोसेसर है, जिसमें आपको कोई थ्रॉटलिंग, कोई हीटिंग देखने को नहीं मिलती। गेमिंग परफॉर्मेंस भी हमारी अच्छी निकल के आती है, बैटरी एफिशिएंट है हमारा ये डिवाइस जो है। साथ ही 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर। और डिस्प्ले में आपको बताऊँ, इसका डिस्प्ले ना एक्चुअल में तगड़े वाला ब्राइट है। बात मतलब जैसे मैंने सबकी टेस्टिंग करी है, इसके अंदर जो एमोलेड डिस्प्ले मिलता है वो काफी ब्राइट है हमारा, बढ़िया पंची कलर्स आपको मिलते हैं, अच्छा लगेगा डिस्प्ले आपको यहाँ पे यूज करने में, मजा आएगा कंटेंट को भी एंजॉय करने में। इसके साथ डिवाइस की अगर मैं कैमरास की बात करूँ तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं सैंपल। 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 का अल्ट्रा वाइड, 2 का मैक्रो और 16 का है हमारा सेल्फी कैमरा। कैमरा के सैंपल्स आप देख सकते हैं आपको काफी ठीक मिल जाते हैं। मतलब कलर्स की बात करूँ, डायनामिक रेंज की बात करूँ, मैं डिटेलिंग की बात करूँ, तो यहाँ पे आपको काफी ठीक सैंपल्स मिल जाते हैं। तो कैमरा वाइज भी आप इस डिवाइस को काफी अच्छे से एंजॉय करेंगे। अब इसके साथ डिवाइस के अंदर यहाँ पे हमारे पास डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी आते हैं, आईआर ब्लास्टर भी आता है, फ्रंट साइड पे आपको यहाँ पे स्क्रीन गार्ड भी लगा हुआ मिलता है और बैक केस भी मिल जाता है। साथ ही डिवाइस की बिल्ड की बात कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास ग्लास बॉडी है, बॉक्सी डिजाइन है, जिसमें एक्चुअल में बहुत ही प्रीमियम लगेगा डिवाइस आपको हाथ में होल्ड करने में, और उसके साथ स्टाइलिश भी लगता है। मेरे पास यहाँ पे जो ये कलर है इसके अंदर आप देख सकते हैं डायमंड ग्लिटर इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है। और इस डिवाइस की अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो ये भी आपको बीस हजार रुपए के प्राइस में मिल जाता है और ये है हमारा बेस्ट डिवाइस इस पूरी रेंज का। सो आई होप आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल गए होंगे और जल्द वापस आऊंगी मैं और भी बढ़िया बढ़िया वीडियोस के साथ। तो फटाफट से करो चैनल को सब्सक्राइब।